Hello friends, welcome to all. और आज जो वीडियो लेके आ रहा हूँ मैं आपके लिए, देखिए फ्रेंड्स, plastic industry के पाँच लीडर stock की। लीडर stock मीन्स अगर आप भी plastic industry की ग्रोथ का हिस्सा बनना चाहते हो, अगर आपको भी लगता है कि ये सेक्टर रिसेशन के कारण काफ़ी लोअर में गया है और आने वाला जो फ्यूचर है इस सेक्टर का काफ़ी ब्राइट हो सकता है और आप भी चूज करना चाहते हो ऐसी किसी लीडर stock को plastic industry में से, तो आज का ये वीडियो स्पेशल आप ही के लिए होने वाला है। बात करते हैं पांचों लीडर stocks की। आगे बढ़ने से पहले अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो, जिससे नई नई लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। और आप भी इन्वेस्ट करना चाहते हो लॉन्ग टर्म के लिए और पजल हो मिक्स पोर्टफोलियो को चूज करने के लिए, तो हमारी टीम ने आप ही के लिए ऐसे तीन मिक्स पोर्टफोलियो के वीडियो बनाए हैं जिनके लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अभी जाइए और देखिए जिसमें हमारी टीम ने चूज किया है, उसमें bank, insurance, F M C G, pharma और अनदर मार्केट के टॉप लीडर और बिग stocks को। बात करते हैं फ्रेंड्स इस सेक्टर के सबसे बड़े लीडर stock की, जिसका नाम निकल के आता है एस्ट्रल पॉलीटेक्निक लिमिटेड का, जिसकी मार्केट कैप है stock की 14,100 करोड़ की। अगर करंट प्राइस की बात करें तो नौ सौ चालीस रुपये पे stock चल रहा है। अगर पिछले एक साल की बात करें तो सात सौ पैंतालीस रुपये के लो से बारह सौ सड़सठ रुपये के हाई तक बनाया है stock ने। सबसे पॉजिटिव इसमें नजर आता है पिछले तीन सालों की एवरेज सेल्स को, जो कि है चौदह पॉइंट तैंतीस परसेंट की। stock का डिविडेंड यील्ड है जीरो पॉइंट ग्यारह परसेंट का। Return of equity ratio again second positive आता है, जो कि है सत्रह पॉइंट फाइव नाइन का। stock का पीई है चौपन पॉइंट सिक्स नाइन का। बुक वैल्यू की बात करें तो बानवे पॉइंट बानवे की काफ़ी पॉजिटिव नजर आती है stock के सेक्टर के हिसाब से। बात करते हैं फ्रेंड्स सेकंड लीडर stock की, जो कि हर पैरामीटर पे आपके हिसाब से खरा उतरता है पैरामीटर्स के। देखिए फ्रेंड्स, मार्केट कैप निकल के आती है तेरह हज़ार नौ सौ करोड़ की, जिसका नाम निकल के आता है stock का सुप्रीम इंडस्ट्रीज लिमिटेड का। अगर stock की करंट प्राइस की बात करें तो एक हज़ार पचानवे ऑलमोस्ट ग्यारह सौ की रेंज में stock चल रहा है अभी। अगर पिछले एक साल के लो और हाई की बात करें तो सात सौ तिहत्तर के लो से चौदह सौ रुपये के हाई तक बनाया stock ने। इसमें भी पॉजिटिव निकल आता है। सबसे फर्स्ट पॉजिटिव आता है डिविडेंड यील्ड इसका एक पॉइंट अट्ठाईस परसेंट का। सेकंड पॉजिटिव इसमें नजर आता है सेल्स ग्रोथ पिछले तीन सालों के एवरेज, जो कि है तेईस पॉइंट सत्तर परसेंट की। अगेन इसमें नजर आता है थर्ड चीज पॉजिटिव, जो कि है रिटर्न ऑफ इक्विटी रेशियो, जो कि है उन्नीस पॉइंट इक्यासी परसेंट का। stock का पीई है उन्नीस पॉइंट चौरासी का, बुक वैल्यू है एक सौ छिहत्तर। बात करते हैं फ्रेंड्स अगले लीडर stock की, जिसका नाम निकल के आता है फिनोलेक्स इंडस्ट्रीज लिमिटेड का। अगर stock के मार्केट कैप की बात करें तो 4,900 करोड़ की मार्केट कैप के साथ है। stock का करंट प्राइस चल रहा है चार सौ रुपये की रेंज में। अगर पिछले एक साल के लो हाई की बात करें तो दो सौ तिरासी रुपये के लो से छः सौ पैंतीस रुपये के हाई तक। सबसे पॉजिटिव इसमें नजर आता है फर्स्ट नंबर पे stock का डिविडेंड यील्ड, जो कि है दो पॉइंट उनचास परसेंट का। सेकंड पॉजिटिव चीज इसमें नजर आती है पिछले तीन सालों के एवरेज सेल्स को दो पॉइंट तिरासी परसेंट।
इंडस्ट्री के सेक्टर के हिसाब से काफ़ी बेटर है। रिटर्न ऑफ इक्विटी रेशियो इसका निकल के आता है तेरह पॉइंट तिहत्तर परसेंट का। stock का पीई है तेरह पॉइंट पिचासी का। बुक वैल्यू है stock की एक सौ इक्यानवे रुपये की। बात करते हैं फ्रेंड्स इस सेक्टर के अगले stock की, जो कि निकल के आता है वीआईपी इंडस्ट्रीज लिमिटेड का, मार्केट का लीडर stock, जिसमें वोलेटिलिटी भी काफ़ी हाई रहती है। stock की मार्केट कैप निकल के आती है 3200 करोड़ की। अगर करंट प्राइस की बात करें तो दो सौ तीस रुपये पे stock चल रहा है। अगर पिछले एक साल की बात करें stock की तो एक सौ सतासी रुपये के लो से 519 ऑलमोस्ट 520 रुपये के हाई तक बनाए stock ने। इसमें भी पॉजिटिव फैक्टर फर्स्ट निकल के आता है डिविडेंड यील्ड इसका एक पॉइंट उनतालीस परसेंट का। सेकंड पॉजिटिव इसमें नजर आता है stock के पिछले तीन सालों की एवरेज सेल्स ग्रोथ, जो कि निकल के आती है चौदह पॉइंट बयालीस परसेंट की। थर्ड पॉजिटिव इसमें निकल के आता है return of equity ratio stock का सत्ताईस पॉइंट चौदह परसेंट का, काफ़ी पॉजिटिव है सेक्टर के हिसाब से। stock का पीई निकल के आता है बीस पॉइंट चौरासी का, बुक वैल्यू है तिरालीस। बात करते हैं फ्रेंड्स आज की लिस्ट के पांचवें stock की, जिसका नाम निकल के आता है रिस्पॉन्सिव इंडस्ट्रीज लिमिटेड का। मार्केट कैप की बात करें तो दो हज़ार एक सौ पिचहत्तर करोड़ की मार्केट कैप के साथ stock का करंट प्राइस है एट्टी वन रुपये। अगर पिछले एक साल की बात करें लो और हाई की तो सेवेंटी वन रुपये के लो से एक सौ छः रुपये के हाई तक stock ने बनाया है। डिविडेंड यील्ड इसमें निकल के आता है जीरो पॉइंट पंद्रह परसेंट का। stock का पीई है एक सौ सत्रह रुपये पे। अगर बुक वैल्यू की बात करें तो पैंतीस रुपये की बुक वैल्यू के साथ है। stock का return of equity ratio positive नजर आता है तीन पॉइंट अठारह परसेंट का। देखिए फ्रेंड्स बात करते हैं आज की प्रोडक्ट की। नो डाउट फ्रेंड्स इस सेक्टर के पांचों लीडर stock है, लेकिन बात करते हैं स्टार्टिंग के तीन stock की तो काफ़ी बूम stock नज़र आते हैं और मार्केट में काफ़ी नॉलेजेबल और नॉन stock है काफ़ी स्टार्टिंग के तीनों stock. फ्रेंड्स बात करते हैं अगर आप भी plastic industry का हिस्सा बनना चाहते हो तो आप नो डाउट स्टार्टिंग के तीन में से कोई भी एक stock को चूज किया जा सकता है। और अगर आपको लगता है पांचों stock ही लीडर stock है तो आप किसी भी एक stock को अपने पोर्टफोलियो में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। अगर मिक्स पोर्टफोलियो के वीडियो अभी तक नहीं देखे तो लिंक डिस्क्रिप्शन में अभी जाइए और देखिए। फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट और शेयर। और अभी तक आपने अगर डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया तो मार्केट के बेस्ट जिसमें जीरो जीरो डिलीवरी चार्जेज है अपस्टॉक के साथ, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अभी जाइए और ज्वाइन कीजिए। Thank you, thank you to all to watching my video.